जो आपको बता दें कि शेलिन चोपड़ा बीते कुछ महिनों से अश्लील फिल्म मामले के केस में सुर्खियों में अब इस मामले में ओलची आक्ट्रस शिल्पा शेटी के पती राजकुंद्रा भी जमानत पर बाहर हो चुके लेकिन अब शेलिन चोपड़ा ने इस सेलेबिर क्योंकि दोरान शेलिन ने इस बात का खुला सकिया ने का कि शिल्पा शेटी और उनके पती राजकुंद्रा ने मुझे अंडर वर्ल्ट की धंकी दी है और इस खबर के उनसार शेलिन ने भी कहा कि उन्होंने अब मुझे मानहानी का नोटिस बेज़ा लेकिन मैं डिरूंग शेलिन बेज़ चुकी है याद दिला दे कि हाली में शेलिन चोप्रा ने राजकुंद्रा और शेल्पा शेटी के खिलाफ कथित रूप से यौन उतपीड़ें धोखा धड़ी और आप रादिक धंकी के लिए शिकायत दर्ज की थी जिसके बाद शेलिन ने भी मानसिक प्रत शेलिन ने में असेक्स्वल हरास्मेंट के साथ धोखा धड़ी का भी आरोप लगाते हुए के इस दर्ज करवाया था और इस सलसले में बीते दिनों एक्स प्रस कॉन्फरेंस में शेलिन चोप्रा ने बयान दिया कि मुझे मेरे पेमेंट उन्होंने नहीं दिये हैं और और मुझे मैं उन्होंने इस दिन घ्ल रगटेंस विग्वारेंस और इस दिटेगों अग्यों नहीं इस द्क्राव झांस तो की बाटेंस आर।